आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ शिक्खा मैर उत्रा शुरुआत करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनओ के इंद्रागाधी प्रतिष्ठान में 3 जून से शिरू होने वाली तीसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी का आयोजन किया जा रहा है इस बार की ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमनी वे 800,000 करोर रुपे का इंवेस्टमेंट और 1406 कंपनिया शामिल हो रही हैं देश के प्रधानवंत्री दरेंद्र मोधी इसका शुभारम करेंगे और इसके लिए लखनओ एयरपोर्ट से लेकर इंद्रागाधी प्रतिष्ठान तक पूरे शेहर को शांदार तरीके से सजाया गया है प्रधेश की योगी अरितनाथ सरकार की तरफ से कल ग्राउंड ब्रेकिंग 3 का सेवनिक आयोजन किया जा रहा है और इस रक्त में मौझूद हूं इंद्रागाधी प्रतिष्ठान में जहां आप देख सकते हैं कि इंद्रागाधी प्रतिष्ठान को पूरी तरह से सजा दिय गया है सुरच्छा के पूरे करें इंतिजमात किये गये हैं मेटल डिटेक्टर लगाए गया है साथी साथ आपको बताएं कि 80,000 निवेस की बाते कहीं जा रही है वहीं आपको बताएं कि सुरच्छा व्योस्था के साथ साथ सफाई को लेकर भी कहीं ना कहीं जो नगर करेंगे प्रदान मंत्री की सिर्कत के बाद कर लिसका इकरम का सुबारंव होगा और आपको बताएं की प्रदेश के पाँचला की वारो रोजगार देने के वी असार की बात की जा रही है वहीं आपको बताएं कि तीन जून को ग्राउंड ब्रेकिंग सेर्मनी में प्रदान तो देखने वाली बात होगी कि जहां देश और बिदेशों से निवेसक आ रहा है उत्तव देश के अंदर में निवेस करने ये कहां तक कारगर साबित होता है कैम अमन दीपक के साथ विभान सुप्राइम टीवी लखनौ। केंद सरकार के आठ साल पूरा होने पर सांसद लल्लू सिंग ने कहा कि आयोध्या को अध्यात्मिक नगरी के रूप में विकसित करने के लिए केंद सरकार ने योजनाओ की श्रिंखला दी है। यूपी सरकार जमीन उपलब्ध कराने वाली है। रिंग रोट के मात्यम से आयोध्या में जाम न लगे। आयोध्या में घील भाल से जो बाहर जाने वाले लोग हैं। उनको सुवधा उबलब्ध कराने का काम हम करेंगे। अयोध्या की सारी सडकों का चोड़ी करण अस्थानिय लोगों से प्रामर्श करके उनकी सुवधा के अनुसार और आने वाली स्रधालों के सुवधा को देखते हुए करने का काम सरकार कर रही है। उननाओं में डिप्टी सीम रिजेशिय पाठक ने जिला अस्पताल और नवाब गंज स्वास्त केंदर का ओचक निरिक्षण किया। पूरी बेवस्था को अपने बिंदुवार देखा है, सफाई सम्चित रूप से जो नहीं मिली उसके लिए हमने निर्देश नहीं है, उसके तकाल सुब्यवस्थी धर्म से सफाई रखी जाए, जाला और गंदगी धूल हटाई जाए, और जो हमारे उपकरण हैं उनको भी इनकी दिक्ते हैं, उनको भी हमने सुना है, और कोई दिक्तत नहीं है, हम अपने अस्पताल परिसर में हमारे जो मरीज हैं, उनकी भर्मान करके सेवा करेंगे, उनको सभी को जो हमारी सरकारी इस तरफे जो दवाईयां उपलब हैं, उनको सब को दवाईयां स्पताल काउंटर से मिलें, किसी को को दिकत नहीं हो, चिकिसक समय से बैठें, और इसमें हमारे जो सरकारी चिकिसा तंसर मेंचे, बहुत मेहनत से काम कर रहा है, और हम आप देख रहे होंगे कि पूर सरकारी चिकिसा बिवाग में 90% भार हमारे जो सबी मरीज हमारे आते हैं, और हम उनका सकुसल इलाज करें, यूपी के डिप्टी सीम और स्वास्त मंतरी ब्रिजे शपाठक ने कानपुर शहर के औरसला अस्पताल का निरिक्शन किया, और मरीजों का हाल चाल जाना, उन्हों ने मानफता की मिसाल पेश करते हुए उसके इलाज का खर्च खुद देने की बात कही। बेवस्ता है, चुज दुरूस रखी है, सबको सरकारी दवया मिलेंगी, परिशर में पीने का पानी उपलब्ध हो, इस्टेचर भीलचेर उपलब्ध हो, चिकित सक्त हमारे सभी समय से बैठें और सबका समुचित इलाज करें। चंदौली में केंद्रे मंतरी डॉक्टर महेंदर नात पांडे ने एक बयान देते हुए कहा कि सीम योगी की अगवाई में तीसरी इन्वेस्टर समिट का आयोजन हो रहा है। इस ओफ डूइंग बिजनस में भारत में यूपी का दूसरा स्थान आने के बाद प्रदेश में इन्वेस्ट बढ़ा है। और रामपूर आजमगर्ड लोकसभाज उप्चुनाओं को लेकर केंद्रे मंत्री ने दावा किया है कि उप्चुनाओं में पार्टी शानदार चुनाओं लड़ेगी और जीतेगी। वहीं कॉंगर्स पर निशानस साथते हुए उन्होंने कहा कि कॉंगर्स निराश है, कॉंगर्स जडो से कटी पार्टी है। 8 साल में प्रुफलंदियों का बड़ी सिंखला हैं लेकिन एक बाक में कहा जाए ुदि सरकार। सेवा करने वाली सरकार। धरीबों की व्लाइस करने वाली सरकार। सुशासन देने वाली सरकार, नीमानदार पारदर्सी सरकार और जदता की उपीदों पर खड़ी उतरने वाली सरकार शुरूपे लगातार दो वरस, दो कारकाल में आठ वरस पुड़े कर रही है और आगे भी तीम रिगती से जनात जिर्वात से काम करते हैं और सुधर की काल खबर लखना उसे है जहाँ पर लोग भवन में फिल्म समराट पृत्वी राज की स्पेशल स्क्रीनिंग हुई सियम योगिया अधितनात ने राज में टैक्स प्री करने का एलान भी कर दिया है पूरे उत्तर प्रदेश का पिचर खराब करके भाजपा अधितनात सरकार पिचर देख मनुरंजन में व्यस्त है इस तरह से आरोप भी लगाया गिया है प्रत्वी राज पिचर देखिए लेकिन उस पिचर और प्रत्वी राज चौहां के आदश संदेश को भी लीजे जिन प्रत्वी राज चौहां ने अपने प्रग्या की सुरक्षा और सम्मान के लिए जीवन भलडाई लड़ी भाजपा पिचर तो देख रही है लेकिन प् पिच्चर देखने के बाद भाजपा नेता कुछ सीख भी लेंगे इस तरह का आरोप विपक्ष लगा रहा है और क्या कुछ का आप भी देखिए पूरे उत्तरप्रदेश की पिच्चर खराब करके अब भारती जनता पार्टी के नेता पिच्चर देख रहे हैं और लुपत पिच्चर देखिए लेकिन उनसे सीख भी लिजिए जिन्होंने अपने प्रजा की रच्छा के लिए उनके सम्मान के लिए उनके अधिकारों के लिए अपने आपको कुर्बान कर दिया लेकिन समझावता नहीं किया और भारती जनता पार्टी की सरकार क्या कर रही है योग पिच्चर देखिए लेकिन पिच्चर से जो सकारात्मक संदेश है वो भी लीजिए और उसे लागू करें। राय बरेली से एक बड़ा मामला सामने आया है जो हसेना के जवान ने समविदा कर्मी पर फर्जी नवीनी करण करने का आरोप लगाया है और बताया कि समविदा कर्मी NIC में नेटवर्क इंजीनियर के पद पर कई वर्षों से तैना थे और जम्मू कश्मीर में बने असलहे के लाइसेंस के नवीनी करण का ठेका लिया था जिसके बाद लाइसेंस बुक पर फर्जी यू आईडी नमबर डाल कर फर्जी वारा किया फिलहाल सिटी मेजिस्ट्रेट ने जाच कर कारेवाई करने की बात कही है इसलिए मेरो पर ये बारं बार अरोप लग रहा है एक सुशील सिंग नाम के सेनिक हैं जिन्होंने ये कहा था कि उनका जो लाइसेंस है वो राइबरेली में जो की खपरों में आ रहा था कि UIN फर्जी जनरेट हो गया है इस आशे की सूचना है प्राप्त हो रहे थी लेकिन जब इसको देखा गया और मैंने सुयम सुशील सिंग में कारेरत है इसलिए जब वो रहां से सेवा से रिटायर हो जाएंगे उसके बाद ही राइबरेली में उनका लाइसेंस दर्ज हो पाएगा खबर एटा से है जो हधाना पिलुआ पुलिस सर्विलांस टीम और इंटेलिजन्स विंक की संयुकत कारवाई और मुढ़ भेड होई जिसके बाद लूट की योजना बनाते हुए ट्रांस फार्मर विद्युत लाइन चोरी करने वाले गिरहों का भंड़ा फोड़ हुआ है इस मुटभेड के बाद छे शातर बदमाशों को पकरने में सफलता मिली है वहें इनके दो साथी फरार बताय जो रहे हैं इन सभी बदमाशों को सुनना नहर के पास बने सुचाई विभाक के गेस्ट हाउस की दीवार के पास से लूट की योजना बनाते समय गिरफतार किया जिनके कबजे से पांच हवायत असलहें तथा कार्टूस बरामद हुए हैं इनके दोरा टांसफार्मर चोरी वा तार चोरी के अपराद मुखितर कारिक किये जाते हैं श्राजहपुर में एक भीशट सड़क हाथसा हुआ है जहां देज रफ्तार कार अनियंत्रत होकर पलट गई और इस हाथसे में एक युवक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जबकि साथ लोग गंभी रूप से घायल हो गए हैं फिलहाल सभी घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है इसमें दो लोग सीरेस थे हाय सेंटर रिफ्रकर देए बेस ट्रीट्मेंट देए बागे पांस लोगों का जो है ट्रीट्मेंट यहां चल रहा था और यह लोग और यह में एक युवक का शवख खेतों पर आम के पेर से लटकता मिला है ग्रामीडों ने घटना की जानकारी परीजनों को दी युवक की मौत से परिवार वालों में कोहरा मच गया मौके पर पहुची पुलिस ने शवख को कबजे मिलेकर पोस्ट मौटम के ले भेज दिया है युवक लोडर चाला कर अपने परिवार का भरण पोशन करता था कोतवाल सुजीत वर्मा ने बताया कि पोस्ट मौटम रिपोर्ट आने के बाद मौत का कारण सामने आ जाएगा ख़वर गाजियाबास से है जहाँ पर लोणी बॉर्डर एलाके के नाले में अधेर युवक का शव पढ़ा मिला है दरसल युवक ड्यूटी पर गया था जिसके बाद से वो घर नहीं पहुच पाया परिवार वालों ने नाले के ओपर ही शव तैरता हुआ देखा और अमरतक को पढ़ा देख परिजनों ने थाना लोणी बॉर्डर पुलिस को इसकी सूचना दी मौके पर पहुची पुलिस ने शव को पोस्ट मौटम के लिए बेजा है खबर बिजनोर से है जोहाँ छे दिनों से गाया वेक महिला का पास के खेत में ही शव पढ़ा हुआ मिला है शव मिलने से हिलाके में संसनी फैल गई जिसके बाद पुलिस ने इस सूचना पाकर मौके पर पहुची और वहाँ पे जमीन में गाड़े हुए शव को कबजे मिले कर पोस्ट मौटम के लिए भेज़ दिया है और साथ ही आरोपी पती को गिरफतार कर जेल भेज़ दिया है कियो मारा पटनी को में बाल खिछन है घमार मार दिया है तो थो बछैव नहीं दोगदी तो मार दिया हुश है। कि दूसरी पतिनी को बुलाया गला दवा कर मार कर अपने ही खेप में एक हुए जमीर के अंदर मार करके गाड़ गिया था एक व्यक्ति जो उसकी बहन के चाइना के बहन के हाँ जो पैकेट घ्या था उसमें मारते हुए या नाम उसमें बताया था पुलिस ने उसी के आधात और तलास कि आधितों की अधुक पकड़ा गया जो उनको पगूल किया नसीम उसका चेचेरा घाई और उसकी पत्नी तीनों ने मिल करके बारा है अधुक्ति नसीम गिरफदार है यह जा रहा है सेस्टों की गिरफदारी सेस्ट इनने लगा जी गई है बिजनौर में इन दि आया जहां एक पती ने अपनी पहली पत्नी की चाह में अपनी दूसरी पत्नी की गला घोट कर हत्या कर दी और उसके शब को अपने परीजनों के साथ मिल कर खेत में गार दिया इस घटना का खुलासा तब हुआ जब एक गुमनाम व्यक्ति द्वारा एक गिफ्ट मृतिका क बहन के घर भेजा गया जब उसकी बहन ने वो गिफ्ट खोल कर देखा तो उसके पैरो तले जमीन खिसक गई मृतिका की बहन ने इस पूरी घटना की सूचना पुलिस को दी और गिफ्ट के बारे में भी पुलिस को जानकारी दी पुलिस ने गिफ्ट का संग्यान लेते हुए जब खेत मर जाकर जाच परताल की तो पुलिस के भी होश उड़ गए पुलिस ने च्छानबीन में जमीन में से महिला के शब को बरामत किया और पोस्माटम के लिए बिजवाया इस हत्या का खुलासा आज बिजव्ग नौर S.P. दवारा प्रेसवारता कर किया गया है पुलिस ने हत्या रोपी पती को गिरफतार कर लिया है जबकि इस हत्या में शामिल दो अन्या लोगों की गिरफतारी अभी शेश है तुशारवर्मा प्राइम टीवी बिजनौर अलिगर्मी योग शिवर के दूसरे दिन बंदियों और अधिकारियों को मिलकर योग कराया गया इस दौरान शिवर में एक शांत और सुखद अनुभूती देने वाला वातवरन था वहीं वर्ष्ट जेल अधिक्षक श्रीपी के सिंग ने शिवर को संबोधित करते हुए कहा मन को इतना मजबूत बनाईए कि किसी के भी व्याभार से मन की शांती भंगना हो पाए क्योंकि आपका व्याभार सिर्फ आपका नहीं आपके परिवार का परचाई होता है मन को योग क्रियाओं से मजबूत बनाया जा सकता है कि थे कि हमारे जेल में बहुँ से बंदिबन है जन्मीश से बहुत से बंदी दूर करने के लिए की यूग के द्वारा और धान्य पीन самые कर dark ग़ारा जो है दूर करने की कोसिश की जा रहे हैं कुसी कित ताहथ उसी कंक्रम nain यूग पंतन्जली योग सिवा शमित प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहा लेता ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी सरुका झाल